Good evening. जैसा कि हम लोगों ने बात किया हुआ था कि एग्जाम के कंप्लीट होने के बाद हम डिस्कस करेंगे कि इस बार का ट्रेंड क्या रहा है, तो इसलिए हम लोग केवल क्वेश्चन आंसर देखने के लिए नहीं आए हैं। क्वेश्चन आंसर तो आप बहुत सी जगहों से देख सकते हैं, लेकिन सवाल यह है कि क्या आखिर इस बार के एग्जाम का ट्रेंड रहा है, क्या नई चीजें जो हमें देखने को सीखने को मिली हैं जिसे आगे के जब एग्जाम की हम प्रिपरेशन करें। लगातार कई एग्जाम आपके सामने अभी हैं, बीपीएससी का एग्जाम है, यूपीएससी का एग्जाम देना है, तो आप वहां एक इनपुट ले सकें कि किस तरीके की तैयारी को हमें अब आगे दिशा देनी है। हम लोगों ने इस बार जब क्वेश्चन देखा तो क्वेश्चन में एक नया ट्रेंड जो देखा वहां पर वो पहले हम एक एक करके बात करते हैं। जैसे इस बार भी फैक्ट रिलेटेड क्वेश्चन रहे हैं, यानी यहां पर इस बार जो क्वेश्चन आए हैं वो बेसिकली दो तरीके के क्वेश्चन होते हैं, एक तथ्यपरक और दूसरा जो अवधारणा पर आधारित प्रश्न होते हैं। तो दो तरीके के क्वेश्चन यहां पर देखे जाते हैं, जो एक तथ्यपरक और एक अवधारणा आधारित है। इस बार फैक्चुअल क्वेश्चन की संख्या ज्यादा है, कंसेप्चुअल क्वेश्चन वहां पर कम है, जो कि पिछले ट्रेंड के हिसाब से हैं और इनमें कोई नई चीज नहीं है। लेकिन फैक्चुअल क्वेश्चन में एक जो नया ट्रेंड इस बार डेवलप हुआ है कि यहां आर्टिकल पर बेस्ड क्वेश्चन अब कम रहे हैं, आर्टिकल पे बेस्ड क्वेश्चन कहा जाए नहीं रहे हैं। जैसे पिछली बार 2016 का जब पेपर हुआ तो वहां पर क्वेश्चन डायरेक्ट आया हुआ था आर्टिकल 249 से, क्वेश्चन आया हुआ था आर्टिकल 253 से, तो वो सीधे अनुच्छेद से जुड़े हुए प्रश्न थे। इस बार जब क्वेश्चन आए हैं तो सीधे अनुच्छेद से प्रश्न नहीं है, सीधे आर्टिकल से जुड़े प्रश्न यहां पर नहीं है। तो एक तो पहली चीज समझिएगा कि अब ट्रेंड धीरे-धीरे बदलेंगे, जो नया बदलाव आ रहा है इस बार मेंस का भी सिलेबस जिस तरीके से बदला है और हम लोग मेंस में भी इस तरीके के ट्रेंड के हिसाब से वहां अपने क्रैश कोर्स को डिजाइन भी किए हैं, जहां पर आप लोग आएंगे भी। यहां पर असल में इस बार जो क्वेश्चन रहा तथ्यपरक होने के बावजूद यहां दो पार्ट में क्वेश्चन को हम देख सकते हैं। एक तो क्वेश्चन जो स्टैटिक है, यानी कि जो यहां पर पुराने जो हैं चीजों से जुड़े हुए प्रश्न हैं। एक दूसरे तरीके के प्रश्न जिन्हें हम करंट अफेयर पर बेस्ड क्वेश्चन कह सकते हैं, करंट पर आधारित जो क्वेश्चन यहां पर थे। और इस बार polity ने नया ट्रेंड ये लिया है कि करंट इंस्पायर्ड क्वेश्चन भी इस बार ठीक-ठाक रहे हैं। जैसे अगर आपने देखा तो इस बार समलैंगिकता पर जुड़ा हुआ प्रश्न आया हुआ था जो कि लगातार चर्चा में बना हुआ था। आपने देखा कि यहां पर नीति आयोग पर जुड़ा हुआ प्रश्न आया जो पिछले एक डेढ़ साल से चर्चा में लगातार बना हुआ है। आपने देखा एनआरसी पर क्वेश्चन आया हुआ था, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन पर क्वेश्चन आया हुआ था, ये अपने आप में महत्वपूर्ण था। तो क्वेश्चन इस बार करंट से जुड़े हुए थे, राष्ट्रपति चुनाव से संबंधित क्वेश्चन आया हुआ था।
लेकिन यहां ध्यान रखिएगा, करंट का मतलब दो चार महीने की पिछली घटनाओं के आधार पर क्वेश्चन नहीं है। जो क्वेश्चन करंट में भी आए हैं पिछले एक डेढ़ सालों में, वो लगातार कहीं ना कहीं चर्चा में रहे हैं। इसका मतलब है कि न्यूज़पेपर का महत्व वो बढ़ रहा है। न्यूज़पेपर आपको पढ़ना चाहिए और वहां अगर आप अगर सही तरीके से न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो क्वेश्चन आपको वहां से मिल जाते हैं। अब आइए दूसरा जो हमें ट्रेंड को समझना है, यानी कि अब यहां पर हमें देखना है कि आखिर क्वेश्चन और और किस तरीके से आ रहे हैं और कहां कहां से आ रहे हैं। क्वेश्चन देखिए बेसिकली तीन तरीके से polity से जुड़े हुए आते हैं। यहां पर अगर हम polity की बात करें तो तीन जगह से क्वेश्चन आते हैं। एक तो फिलॉसफी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन से, यानी संविधान का दर्शन जो है एक बड़ा यहां पर हिस्सा है polity का, जहां से क्वेश्चन आते हैं। और इसमें हम क्वेश्चन देखते हैं प्रियम्बल से, प्रस्तावना से लगातार क्वेश्चन आते हैं। हम देखते हैं क्वेश्चन फंडामेंटल राइट से आते हैं, मूल अधिकारों से जुड़े हुए क्वेश्चन आते हैं। हम देखते हैं कि क्वेश्चन डायरेक्टिव प्रिंसिपल से यानी निदेशक तत्वों से आते हैं। और हम क्वेश्चन देखते हैं मूल कर्तव्य से जुड़े हुए क्वेश्चन यहां पर आते हैं। तो एक एरिया तो ये है जहां से लगातार क्वेश्चन आते हैं। दूसरा एक बड़ा एरिया है जो सरकार से जुड़े हुए क्वेश्चन आते हैं, यानी सरकार के अंग से जुड़े हुए प्रश्न, पार्ट ऑफ गवर्नमेंट से क्वेश्चन आते हैं, जिनमें हम विधायिका को देखते हैं, जिनमें हम कार्यपालिका को देखते हैं, जिनमें हम न्यायपालिका को देखते हैं। और यह केंद्र और राज्य दोनों के स्तर पर जो विधायिका, कार्यपालिका है और साथ ही जो हमारी एकीकृत न्यायपालिका है, वहां से जुड़े हुए क्वेश्चन आते हैं। तो क्वेश्चन दो पार्ट ये हो गए। और तीसरा जो सरकार की इकाई से जुड़े हुए क्वेश्चन आते हैं। सरकार की इकाई का मतलब है कि सरकार कितने स्तर पर यहां पर है। और सरकार अगर हम देखें तो हमारे यहां बहुस्तरीय सरकार की धारणा है, यानी एक तो हम यहां पर संवैधानिक स्तर पर केंद्र और राज्य के सरकार की बात करते हैं, और तिहत्तरवें चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के बाद हम स्थानीय सरकारों के बारे में भी देखना शुरू कर दिए। अभी तक का जो ट्रेंड रहा है वह कभी न कभी किसी न किसी साल किसी एक पार्ट को ज्यादा अहमियत देने का रहा है। जैसे अगर 2016 के क्वेश्चन को देखा जाए तो 2016 के क्वेश्चन में सरकार की इकाई से जुड़े क्वेश्चन ज्यादा थे, केंद्र राज्य संबंधों से क्वेश्चन ज्यादा थे, पंचायती राज से जुड़े हुए क्वेश्चन ज्यादा थे। तो वहां पर क्वेश्चन कहीं ना कहीं ज्यादा झुकाव सरकार की इकाई की तरफ था। 2015 में पूरा ट्रेंड बदल गया, सरकार के अंग से जुड़े हुए क्वेश्चन ज्यादा आने लगे, वहां पर संसद के आशय क्या है वहां से क्वेश्चन आने लगे, वहां पर राज्यसभा से जुड़े क्वेश्चन आने लगे, राष्ट्रपति से जुड़े हुए क्वेश्चन ज्यादा थे। तो यहां पर ट्रेंड वो अलग तरीके का था। इसके पहले के सालों में सरकार के दर्शन से जुड़े क्वेश्चन लगातार आते रहे।
इस बार का जो ट्रेंड रहा है, यहाँ डाइवर्सिटी ज्यादा देखने को मिल रही है क्वेश्चन में। आपको संविधान के दर्शन से भी क्वेश्चन मिलेंगे, आपको सरकार के अंग से भी जुड़े क्वेश्चन मिलेंगे और आपको सरकार की इकाई से जुड़े क्वेश्चन भी मिलेंगे। यानी क्वेश्चन का जो वेटेज है वो किसी एक पहलू पर ज्यादा नहीं है। तो हमें जो समझना है कि हमें अब सेलेक्टिव तरीके से पढ़ाई नहीं करनी है, हमें अब कंप्रीहेंसिव मोड में आना है और उस हिसाब से तैयारी करनी है। अब एक एक करके हम यहां पर देखते हैं कि जो इस बार के क्वेश्चन आए हैं और वहां पर उनके क्या आंसर होने चाहिए। तो आप यहां पर देखिए कि जो क्वेश्चन आए हुए हैं वहां एक एक करके हम पहले देखते हैं। मेरे पास सीरीज है, यहां बुकलेट ए है और इसके आधार पर हम लोग यहां पर देखेंगे कि क्वेश्चन किस किस तरीके से कहां कहां से आए। पहला क्वेश्चन यहां पर जो polity का जुड़ा हुआ है, यहां क्वेश्चन है राज्य के नीति निर्देशक तत्व सहज अध्ययन के लिए निम्न में से कौन से भागों में विभाजित किए जा सकते हैं। तो question directive principle of state policy से आया हुआ है क्वेश्चन है और यहां पर पूछा गया है कि कौन-कौन से पार्ट होते हैं। असल में निदेशक तत्वों में कई प्रावधान समाजवादी मूल्यों के हैं, कई प्रावधान उदारवादी मूल्यों के और कई प्रावधान गांधीवादी मूल्यों के। जैसे अगर हम बात करें समाजवादी प्रावधानों की, तो हमारे संविधान में कई जगहों पर संसाधनों के वितरण और समाज के अंतिम वर्ग तक न्याय की पहुंच उपलब्ध कराने के प्रावधान निदेशक तत्व में किए गए, जो कि राज्य की जिम्मेदारी के रूप में देखा जाता है, जिन्हें राज्य का दायित्व है कि उन्हें पूरा किया जाए। आर्टिकल 38 में आप देखते हैं, आर्टिकल 39 में आप देखते हैं, आर्टिकल 41 और 42 में देखते हैं, जहां पर बोला गया है कि संसाधनों का केंद्रीकरण नहीं होना चाहिए, संसाधनों का समतामूलक वितरण होना चाहिए, समान कार्य के लिए समान वेतन होना चाहिए। ये सब प्रावधान संविधान में किए गए हैं। डीएस नकारा केस में यह भी कहा गया था कि समाजवाद का आशय क्या है। समाजवाद का आशय जब समाज में संसाधनों तक पहुंच अंतिम व्यक्ति की हो जाए, तो यहां पर समाजवाद का जो आशय है वह एक समतामूलक समाज बनाने का है और इसके प्रावधान निदेशक तत्वों में किए गए। इसी तरीके से गांधीवादी मूल्यों की बड़ी स्पष्ट छाप आपको निदेशक तत्वों में देखने को मिलेगी। जब हम बात करते हैं अनुच्छेद 40 में कि यहां पंचायती राज की व्यवस्था लाई जाएगी, तो यह गांधीवादी दर्शन है। जब बात की जाती है आर्टिकल 43 में कुटीर उद्योगों के स्थापना की, तो यह गांधीवादी दर्शन ही है। जब हम बात करते हैं आर्टिकल 43 बी में कि यहां सहकारी समितियों के गठन को प्रोत्साहन दिया जाएगा, तो यह गांधीवादी दर्शन से जुड़ा है। इसी तरीके से उदारवादी बौद्धिकवादी जो यहाँ चिंतन है उसका भी प्रभाव हमारे निदेशक तत्वों में देखने को मिलता है। जब हम कहते हैं समान नागरिक संहिता होनी चाहिए, यानी सभी लोग यहां पर धर्म से परे देश के नागरिक के रूप में व्यक्तिगत कानून एक जैसे होने चाहिए, तो यहां पर जो है हम देखते हैं उदारवादी चिंतन का छाप, हम देखते हैं आर्टिकल 47 में, हम देखते हैं आर्टिकल 48 में, हम देखते हैं आर्टिकल 50 में, जहां हम बात करते हैं कि कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच का अलगाव होना चाहिए।
आर्टिकल 51 में जहां हम बात करते हैं विदेश नीति की, तो ये प्रावधान यहां उदारवादी चिंतन से जुड़े हुए हैं। तो यहां पर इस क्वेश्चन का आंसर होगा डी, यानी उपरोक्त सभी निदेशक तत्वों में पाए जाते हैं। दूसरा क्वेश्चन यहां पर है कि अशोक चंद्रा द्वारा भारत में इकोनॉमिक कैबिनेट किसे कहा गया है, आर्थिक परिषद किसे कहा गया। यहां अशोक चंद्रा ने इकोनॉमिक कैबिनेट के रूप में प्लानिंग कमीशन को बताया है, योजना आयोग को बताया है। और आपको मालूम होना चाहिए कि 1950 में कार्यकारी संकल्प के द्वारा योजना आयोग संवैधानिकतर निकाय के रूप में गठित किया गया था। इसका काम पंचवर्षीय योजनाओं का क्रियान्वयन करना, उसका प्रारूप बनाना, उससे संबंधित नीतियों को बनाना यहां पर था। और धीरे-धीरे यहां पर हमने देखा कि योजना आयोग तमाम तरीके के आर्थिक नीतियों का केंद्र भी बन गया। प्रधानमंत्री इसके पदेन अध्यक्ष हुआ करते थे और यह यहां देश में प्लानिंग के संबंधित सभी महत्वपूर्ण पहलुओं पर निर्णय इसके द्वारा लिया जाता था। इसीलिए कई बार आप सुनते हैं कि प्लानिंग कमीशन को सुपर कैबिनेट भी कहा जाता है या समानांतर सरकार की धारणा भी इससे जुड़ी हुई है। तो यहां पर हम देखते हैं कि योजना आयोग का अब यहां पर खत्म हो गया है, स्क्रैप कर दिया गया और उसकी जगह पर एक नई संस्था नीति आयोग आई है। और इस बार हम देखेंगे कि नीति आयोग से जुड़े क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा हैं, इस बार नीति आयोग से जुड़े क्वेश्चन भी ज्यादा हैं। तो इसलिए हमारे लिए जानकारी होना जरूरी था कि यहां पर किसे इकोनॉमिक कैबिनेट कहा जाता था। अब हम आते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ यहां पर। तो यहां क्वेश्चन नंबर 32 का आंसर क्या होगा? ए, यानी योजना आयोग। यहां अगला क्वेश्चन जो हमारे सामने है कि भारतीय न्यायिक व्यवस्था में जनहित याचिका को शामिल किया गया, तो उस समय भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? उस वक्त जनहित याचिका एक नई अवधारणा के रूप में जब भारत में आया तो यहां पर पीएन भगवती साहब के द्वारा इस अवधारणा को सामने लाया गया था। तो आंसर इसका सी होगा। पीएन भगवती साहब के साथ एक और यहां पर न्यायाधीश श्री कृष्णा स्वामी अय्यर साहब, दोनों ही न्यायाधीशों के द्वारा यहां पर यह अवधारणा लोकप्रिय किया गया। जैसा कि आपने पढ़ा भी है कि जनहित याचिका का उद्देश्य उस समाज के कमजोर और वंचित तबके को न्याय उपलब्ध कराना है जो स्वयं भौतिक रूप में उपस्थित नहीं हो पाता है न्यायपालिका में, या अपनी भौगोलिक, सामाजिक, आर्थिक बाधाओं के कारण न्याय उस तक पहुंच नहीं पाती। तो जनहित याचिका यह एक क्रांति के रूप में देखा गया जहां पर जस्टिस फॉर ऑल का कंसेप्ट जो है वह लागू हो पाया, जहां अंतिम व्यक्ति तक न्याय पहुंच पाया। तो यह अवधारणा बेहद लोकप्रिय रहा और समय के साथ साथ हमने देखा कि पीआईएल समाज के वंचित तबकों की आवाज बना, पीआईएल यहां सुशासन के लाने का एक उपकरण भी बना, पीआईएल के माध्यम से पर्यावरण की स्वच्छता की बातें की जाने लगी और आज पीआईएल का एक्टिविज्म आप यहां पर देखते हैं। तो लगातार पीआईएल चर्चा में रहा है या लोकप्रिय रहा है और यहां से क्वेश्चन आया है तो आज क्वेश्चन नंबर 33 का आंसर होगा सी।
अगला question, the accidental prime minister एक किताब है, इसके लेखक कौन है? यह बड़ा चर्चा में है, आपको मालूम होना चाहिए कि इस साल इस किताब के ऊपर ही फिल्म भी बन रही है, बड़ा पॉपुलर मूवी भी यहां पर आने वाला है। तो एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर ये किताब यहां पर लिखा था संजय बारू साहब ने, इसका आंसर है डी। यहां पर नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो यहां पर है, भारत की संविधान सभा की अंतिम बैठक की सही तिथि बताइए। ये जो क्वेश्चन यहां पर है, संविधान सभा किस तरीके से इसका विकास क्रम हुआ था, आपको मालूम होना चाहिए कि हमारी संविधान सभा की पहली जो बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को हुई थी और उस वक्त सच्चिदानंद सिन्हा साहब को इसका अस्थायी अध्यक्ष भी बनाया गया। फिर 11 दिसंबर 1946 को राजेंद्र प्रसाद जी इसके जो है अस्थायी अध्यक्ष बनाए गए और फिर इसका निर्णय लिया गया कि आखिर संविधान सभा का उद्देश्य क्या होगा, किस क्या दिशा हमारी होगी। तो 13 दिसंबर को वहां पर उद्देश्य प्रस्ताव भी लाया गया था। इस तरीके से दो साल ग्यारह माह अठारह दिन के बाद आपने सुना कि हमारा संविधान बना था और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को यह संविधान यहां पर स्वीकार किया भी गया, जो कि प्रस्तावना में उल्लिखित भी है और जहां हम संविधान दिवस लॉ डे के रूप में उसको सेलिब्रेट भी करते हैं। लेकिन इस संविधान पर अंतिम सिग्नेचर जो हुआ था, जो अंतिम बैठक हुई थी, यह 24 जनवरी 1950 को हुई थी। 24 जनवरी 1950 इसका आंसर सही होगा। और 24 जनवरी 1950 को अंतिम बैठक हुई और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद साहब हमारे पहले राष्ट्रपति चुने गए। 26 जनवरी 1950 को आपको मालूम है कि हम एक गणतंत्र यहाँ पर बन, हम गणतंत्र के रूप में अपने को हमने घोषित किया और उसके बाद से यहाँ पर हमारा लोकतंत्र वह गणतांत्रिक स्वरूप में आगे बढ़ा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये ट्रिकी क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन ऐसा है कि जहां पर गलतियां होने की संभावना है। यहां पे क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में किसे डिसॉल्व नहीं किया जा सकता, भंग नहीं किया जा सकता, लेकिन उसे एबॉलिश किया जा सकता है। तो यहां आपको मालूम है कि किसे डिसॉल्व नहीं किया जा सकता है। पहले तो इसी को देख लेते हैं। लोकसभा जो है वो डिसॉल्व होता है, लोकसभा जो है वो डिसॉल्व होता है, यह अस्थायी सदन है। और इसी तरीके से आपको मालूम है कि विधानसभा भी अस्थायी सदन है, यह भी डिसॉल्व होता है। तो ये दो तो ऑप्शन वैसे ही कट गए। सवाल यहां पर राज्यसभा और विधान परिषद का है। आपको यह मालूम है कि राज्यसभा भंग नहीं होती और विधान परिषद भी भंग नहीं होती। लेकिन अब इसमें कई लोग उतावलेपन में, यहां जल्दबाजी में हो सकता है कि राज्यसभा को टिक कर दे कि राज्यसभा भंग नहीं की जा सकती है। लेकिन यहां पर आपको समझना होगा कि क्वेश्चन है कि जिसे भंग नहीं किया जा सकता लेकिन जिसे समाप्त किया जा सकता है। तो यहां पर समाप्त किसे किया जा सकता है, तो आपने संविधान में अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर पढ़ा है। हम लोगों ने क्लास में इस पर बात किया था कि यहां पर बताया गया है कि संसद के द्वारा राज्य विधान परिषद का सृजन, क्रिएशन भी किया जा सकता है और उसे एबॉलिश भी किया जा सकता है अगर राज्य विधानसभा वहां विशेष बहुमत से प्रस्ताव लेकर आती है। तो यहां पर प्रश्न यह है कि किसे यहां भंग नहीं किया जा सकता लेकिन समाप्त किया जा सकता है। तो ट्रिकी क्वेश्चन है। और समाप्त किसे नहीं किया जा सकता है, समाप्त किसे किया जा सकता है, तो राज्य विधान परिषद को। तो राज्य विधान परिषद इसका आंसर सही होगा, राज्यसभा इसका आंसर नहीं होगा। यह आपको जानकारी यहां होनी चाहिए।
एक और क्वेश्चन थोड़ा डिस्प्यूटेड क्वेश्चन है यहां पर, जो भारत सरकार द्वारा महिला और बाल विकास मंत्रालय के बारे में पूछा गया है कि कब यह स्वतंत्र मंत्रालय बना था। यहां पर देखिए, तथ्यात्मक दृष्टि से पहले एक बार इसको समझ लीजिएगा। 1985 में, 1985 में यहां यह जो विभाग था महिला और बाल विकास मंत्रालय, यह तब से मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अधीन एक विभाग के रूप में काम कर रहा है। ध्यान रखिएगा, एक विभाग के रूप में काम कर रहा है। और 2006 को यह एक स्वतंत्र न्याय, यह मंत्रालय के रूप में इसे अलग कर दिया गया, स्वतंत्र मंत्रालय के रूप में पृथक कर दिया गया। तो यहां पर अगर देखा जाए तो यह क्वेश्चन का आंसर तो 2006 होना चाहिए, स्वतंत्र मंत्रालय तो बना 2006 में, लेकिन चूंकि यहां जो ऑप्शन है हमें उन्हीं ऑप्शन में से एक चुनना था और यह मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अधीन एक विभाग के रूप में 1985 से ही है। यह एक डिस्प्यूटेड क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, लेकिन अगर आंसर यहां पर आएगा तो इसका आंसर होगा ए, यानी 1985। नेक्स्ट जो क्वेश्चन यहां पर है ये एक इजी क्वेश्चन है, आप लोगों ने पढ़ा होगा, लोकसभा में केंद्र शासित क्षेत्रों का सर्वाधिक प्रतिनिधित्व कितना हो सकता है। आपको मालूम है कि अधिकतम जो सदस्य संख्या है लोकसभा की वो पांच सौ बावन हो सकती है। इन पांच सौ बावन में हमने बात किया हुआ था कि 530 मेंबर जो हैं वो राज्यों से हो सकते हैं। यहां पर 20 मेंबर हम लोगों ने बात किया था यूटी संघ शासित क्षेत्रों से, और दो सदस्य जो हैं वो नॉमिनेटेड होते हैं एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से राष्ट्रपति के द्वारा। तो यहां पर जो अधिकतम यूटी से लोग हो सकते हैं वो कितने हो सकते हैं? 20 हो सकते हैं। तो यहां पर आंसर होगा 38 का बी, यानी कि संघ शासित क्षेत्रों से अधिकतम 20 सदस्य हो सकते हैं। अगर वर्तमान की बात की जाए, एट प्रेजेंट की बात की जाए, तो अभी 530 सदस्य राज्यों से चुने जाते हैं, 13 सदस्य जो हैं वो यूटी से चुने जाते हैं, और अगर दो एंग्लो इंडियन नॉमिनेट किए जाते हैं तो कुल मिलाकर 545 वर्तमान हमारी सदस्य संख्या। अब अगर अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करें, ये क्वेश्चन देखिए यहां पर, ये भी थोड़ा कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है। क्वेश्चन आया हुआ है कि कौन सा कर ग्राम पंचायतों द्वारा लगाया जाता है। या आपको मालूम है कि कुछ कर केंद्र के सरकार द्वारा लगाए जाते हैं और कुछ राज्य सरकार द्वारा लगाए जाते हैं, जो संवैधानिक यहां पर प्रारूप बनाया गया है। इसके अलावा तिहत्तरवें चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन द्वारा स्थानीय निकायों को भी कुछ शक्तियां दी गई हैं। उनतीस विषय यहां पंचायतों को, अठारह विषय वहां नगरपालिकाओं को दिए गए। इन उनतीस विषयों में यह कहा गया है कि स्थानीय स्तर पर जो भी वहां मेले लगते हैं या जो वहां पर जो अन्य सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं वहां पर कर वो लगा सकते हैं। लेकिन यह राज्य विधान मंडल के ऊपर है। हमने पहले ही कहा था कि पंचायती राज और नगर पालिकाओं के जो प्रावधान है दो तरीके के हैं, एक जो स्वैच्छिक है और एक जो अनिवार्य है, यानी अनिवार्य जिन्हें राज्यों के द्वारा मानना ही मानना है, और कुछ ऐसे हैं जो स्वैच्छिक प्रावधान के रूप में है, यानी कि राज्य सरकारों की इच्छा पर निर्भर करता है कि वह पंचायतों या नगर पालिकाओं को शक्ति का हस्तांतरण करते हैं या नहीं करते। तो यहां पर उनतीस विषयों में यह विषय शामिल है और यह राज्यों की इच्छा पर है कि राज्य उनको वहां देते हैं या नहीं। तो यहां पर आंसर होगा सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर है कि भारत में कौन सी पंचवर्षीय योजना में सस्टेनेबल ग्रोथ को हमारा टारगेट बनाया गया था, योजना का उद्देश्य बनाया गया था, मुख्य ध्येय बनाया गया था। यह जो यहां पर समावेशी विकास या धारणी विकास की अवधारणा थी, यह बारहवीं पंचवर्षीय योजना का टैगलाइन था। पंचवर्षीय योजना जो बारहवीं थी उसमें कहा गया था कि हमारा विकास कैसा होना चाहिए। तो यहां विकास को तीन तरीके से बोला गया। समृद्धि कैसी होनी चाहिए, तो बोला गया त्वरित होनी चाहिए। कैसा होना चाहिए, बोला गया समावेशी होना चाहिए। और कैसा होना चाहिए, तो बोला गया धारणी यानी कि सस्टेनेबल होना चाहिए। तो यहां पर बोला गया था कि यह fast, inclusive and sustainable growth होना चाहिए। तो इसका आंसर होगा बारहवीं पंचवर्षीय योजना। तो यहां पर यह इसका आंसर होगा। इसके साथ अगला जो क्वेश्चन यहां पर हमारे लिए है, जो polity से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, यहां पर क्वेश्चन है कि भारत के संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार का न्याय, स्वतंत्रता, समानता और भ्रातृत्व का उसी क्रम में उल्लेख किया गया। ये थोड़ा सा ऐसा प्रश्न है जहां पर आप कूल माइंड से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। अगर घबराएंगे तो यहां पर क्वेश्चन नहीं, क्योंकि यहां आपको मेमोराइज करना होगा चीजों को, विजुलाइज। और इससे एक चीज आपको ये सीख भी मिलनी चाहिए कि अंतिम समय में जो यहां वहां बहुत सी चीजें पढ़ने का हम प्रयास करते हैं वो सही तरीका नहीं है। हमें जो चीजें पढ़े उनका रिवीजन, अब जिन लोगों ने रिवीजन नहीं किया होगा वो इसमें कंफ्यूज हो गए होंगे। तो कंफ्यूजन कम करना है तो अंतिम समय में आगे की एग्जाम में तैयारी में रणनीति बनाइए, रिवीजन पे ज्यादा से ज्यादा क्या करिए आप फोकस। देखिए यहां पर न्याय शब्द जो है पहला है, तो हमारे यहां न्याय कैसा है ये आप लोगों को मालूम है कि यहां पर सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय का प्रावधान किया गया है। तीन तरीके के न्याय। स्वतंत्रता की बात जब हम करते हैं, पांच तरीके की स्वतंत्रता हमने बात किया हुआ है क्लास में, विचार की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, आस्था की स्वतंत्रता, विश्वास की स्वतंत्रता और उपासना की स्वतंत्रता। हमने बात किया है समानता में कि यहां पर अवसर और प्रतिष्ठा की समानता, यहां अवसर और प्रतिष्ठा की समानता, और राष्ट्र की एकता व अखंडता बढ़ाने वाला क्या होना चाहिए, भ्रातृत्व होना चाहिए। तो यहां पर आंसर होगा ए, एक सौ तीन, हंड्रेड थ्री का क्वेश्चन 3 5 2 1 यहां पर इस तरीके से क्रम है, तो ये ऑर्डर यहां पर होना चाहिए। यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये हमने कहा ना करंट से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है जो हाल फिलहाल चर्चा में रहता है। कई बार हम चीजों को, पुरानी चीजों को भूलते जाते हैं या वहां कंफ्यूज हो जाते हैं। 2017 का राष्ट्रपति चुनाव हुआ, उस राष्ट्रपति चुनाव में एनडीए की तरफ से उम्मीदवार रामनाथ कोविंद साहब थे और यहां यूपीए गवर्नमेंट की तरफ से मीरा कुमार जी जो हैं वो उम्मीदवार के रूप में थी। आपको मालूम है कि इलेक्शन में जो रिजल्ट निकले वहां पर रामनाथ कोविंद साहब को हमारे देश का चौदहवां राष्ट्रपति निर्वाचित किया गया था। तो इसका आंसर होगा ए, 104 का आंसर होगा ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन भी करंट से ही जुड़ा हुआ है, नीति आयोग का प्रथम उपाध्यक्ष कौन था? और अभी आपको मालूम होगा ये चर्चा में क्यों है। अगर ये पूछा जाए आपसे चर्चा में क्यों है, तो आपने सुना होगा कि अरविंद पनगड़िया साहब ने क्या कर दिया है, क्विट कर दिया, रिजाइन कर दिया, आपको मालूम होगा। तो यहां पर यह क्वेश्चन करंट इंस्पायर्ड क्वेश्चन है, तो सीधे ये नहीं पूछा गया कि किसने जो है वहां पे क्विट कर दिया, रिजाइन कर दिया, क्या किया। क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि कौन प्रथम उपाध्यक्ष था। तो यहां पर समझिए कि ट्रेंड्स किस तरीके के क्वेश्चन करंट अफेयर से आते हैं। तो नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? अरविंद पनगड़िया, इसका आंसर होगा ए। आपको मालूम होना चाहिए 1 जनवरी 2015 को जो पुरानी संस्था योजना आयोग थी उसको स्क्रैप किया गया और एक कार्यकारी संकल्प के द्वारा एक संवैधानिकतर निकाय के रूप में नीति आयोग का गठन किया गया। यह न तो संवैधानिक प्रावधान से लाया गया था, न तो संसदीय अधिनियम के द्वारा लाया गया, इसीलिए इसे संवैधानिकतर निकाय भी कहते हैं। नीति आयोग एक थिंक टैंक के रूप में लाया गया है। इसका काम है कि यह यहां पर नीतियों को निर्मित करेगी और सरकार को यहां पर इनेबल करेगी, समर्थ करे, सामर्थ्यवान बनाएगी, जिससे कि यहां पर विकास ज्यादा बेहतर तरीके से मूर्त रूप ले सके। और इसका उद्देश्य यहां सहकारी संघवाद का विकास भी करना है, जो कि लगातार चर्चा में चल भी रहा है, क्योंकि आपको मालूम है कि योजना आयोग में जितने भी प्रतिनिधि थे वो केंद्र सरकार के थे, उनमें राज्यों का प्रतिनिधित्व नहीं था। नीति आयोग का जो सबसे महत्व यहां पर बताया जा रहा है वो क्या है कि नीति आयोग की शासकीय परिषद में प्रधानमंत्री और कैबिनेट मंत्री के साथ साथ राज्यों के मुख्यमंत्री हैं, यूनियन टेरिटरीज के वहां के मुख्यमंत्री हैं, वहां के प्रशासक उपराज्यपाल हैं। तो यह इसकी वैधता को बढ़ावा देता है। तो यहां पर अरविंद पनगड़िया साहब क्या थे, पहले उपाध्यक्ष के रूप में थे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन हमारा है हंड्रेड सिक्स क्वेश्चन है कि भारत में भाषा के आधार पर बना पहला राज्य क्या है। इस पर हम लोगों ने क्लास में बहुत डिटेल में बात किया हुआ था कि किस तरीके से जब राज्यों का गठन हो रहा था, अलग-अलग तरीके के डिबेट चल रहे थे, बातें की जा रही थी कि राज्यों का गठन कैसे किया जाए वहां पर। तो आपको मालूम है कि धर आयोग और जेवीपी कमेटी जैसी कमेटियां यहां पर बनी और उनका कहना था कि भारत जैसे देश में यहां भाषा के आधार पर राज्यों का गठन यह व्यावहारिक नहीं है, क्योंकि अभी भी नए नए रूप देश के रूप में हम आजाद हुए थे, उपराष्ट्रीयता की भावना भाषा के आधार पर डेवलप हो सकती थी। देश में वैसे ही अलगाववादी ताकतें, विघटनकारी ताकतें उस वक्त दिखाई दे रही थी। देश को एकीकृत करना था, सुसंगठित करना था, तो वहां पर यह प्रस्ताव अस्वीकार कर दिया गया। लेकिन हमने कहा हमारा जो देश है वो विविधता में एकता की बात करता है, विविधता यहां पर ज्यादा है और विविधता जो पहचान को बताती है उसको लेकर संवेदनशीलता बहुत ज्यादा है। मैसूर प्रांत के क्षेत्र में तेलुगु भाषी लोगों के द्वारा एक आंदोलन किया गया। आपने सुना होगा पोट्टी श्री रामालू जी का नाम, जो एक वयोवृद्ध कांग्रेसी नेता थे। छप्पन दिनों तक हंगर स्ट्राइक करने के बाद जब उनका निधन हुआ और वो मांग कर रहे थे एक अलग तेलुगु भाषी राज्य का, तो ऐसे में पूरे आंध्रा में या जो तेलुगु भाषी क्षेत्र था एक व्यापक विरोध प्रदर्शन हुआ और फाइनली वहां पर सरकार को विवश होकर वहां आंध्र प्रदेश को पहला भाषाई आधार पर राज्य बनाया गया।
लेकिन इसके बाद यह प्रवृत्ति आगे न बढ़े और यहां पर एक संतुलित रणनीति हम बना सकें, तो आपको मालूम है कि इसी वक्त फजल अली आयोग का भी गठन कर दिया गया, जिसका काम यह था कि राज्यों के पुनर्गठन के क्या-क्या तरीके हो सकते हैं उसको वह स्पष्ट करे। और उसी फजल अली आयोग के रिकमेंडेशन के आधार पर 1956 में राज्य पुनर्गठन अधिनियम स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट भी बनाया गया था, जिसके बाद हमारे यहाँ 14 राज्य और 6 संघ शासित क्षेत्र जो हैं वो बनाए गए। और फजल अली आयोग ने यह भी मान लिया कि भाषा को एक आधार बनाया जा सकता है, राज्यों को, राज्यों के गठन का आधार बनाया जा सकता है। तो इसका आंसर होगा सी, 106 का होगा आंसर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम लोगों ने बात ही किया है कि कौन सा संविधानेतर संस्था है, एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। संघ लोक सेवा आयोग आपको मालूम होना चाहिए, संविधान में अनुच्छेद 315 में इसका उल्लेख भी किया गया है। तो यह संवैधानिक निकाय के रूप में है। वित्त आयोग अनुच्छेद 280 में यह एक संवैधानिक आयोग के रूप में प्रावधान किया गया है। आर्टिकल 324 में निर्वाचन आयोग, यह भी एक संवैधानिक निकाय के रूप में है। नीति आयोग के बारे में हमने जैसा पहले ही कहा, न तो कोई संविधान में संशोधन किया गया, न तो संसद का कानून, यह एक संविधानेतर निकाय के रूप में लाया गया। तो इसका आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकारी आयोग, और सरकारी आयोग से लगातार क्वेश्चन आ रहे हैं, लगातार पिछले वर्षों में भी आप देखेंगे सरकारी आयोग बड़ा चर्चा में रहा है। हालांकि मैंने क्लास में बताया था कि अब आने वाले समय में पुंछी कमीशन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो यहां पर क्वेश्चन अभी सरकारी आयोग से आया है, आने वाले समय में क्वेश्चन पुंछी आयोग से आएंगे। मैंने पहले भी कहा था केंद्र सरकार बहुत गंभीर है पुंछी आयोग के रिकमेंडेशन में कुछ रिकमेंडेशन को इंप्लीमेंट करने के लिए, जिस पर हम लोगों ने बहुत व्यापक तरीके से चर्चा भी क्लास में की है। सरकारी आयोग आपको मालूम है, यह बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपने कई बार सुना है। केंद्र राज्य संबंधों पर यह गठित किया गया था आयोग। यह 1983 में रणजीत सिंह सरकारिया की अध्यक्षता में यह आयोग बना था और इसी की संस्तुति के आधार पर आपने सुना होगा कि अंतर्राज्यीय परिषद का गठन भी 1990 में हुआ था। बाकी इसने राज्यपाल के बारे में, अन्य अनुच्छेद 356 के बारे में यहां पर बहुत से जो है रिकमेंडेशन दिए हुए थे, जिस पर हम लोगों ने चर्चा ऑलरेडी की हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमें यहां पर देखना है, यह भी एक बहुत इजी कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। सर्वप्रथम संस्थात्मक सरकार किस देश में प्रारंभ किया, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट वो कहां पर इंट्रोड्यूस किया गया था? तो आपको मालूम होना चाहिए लोकतंत्र की जननी जो है किसे कहा जाता है, ब्रिटेन को कहा जाता है। और ब्रिटेन जो है वह संसदीय लोकतंत्र के जरिए ही स्टार्ट हुआ था। यहां याद रखिएगा कि ब्रिटेन एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क है, संवैधानिक राजतंत्र है। वहां पर अपनी परंपराओं के लिए ब्रिटेन जाना जाता है और इसीलिए वहां का जो संविधान है वह अलिखित है, परंपराओं पर आधारित वहां का संविधान भी है। तो वहां के राजा यानी क्राउन, राजा और रानी, वो भी वहां पर रहते हैं और धीरे-धीरे उन्होंने अपनी शक्तियों को हस्तांतरित करना शुरू किया संसद और निर्वाचित सरकार को। तो यह संसदीय सरकार जो है उसकी अवधारणा कहां से आया हुआ है? तो ब्रिटेन से आया हुआ है। क्वेश्चन हमारा आंसर होगा ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कि राज्यसभा का एक्सक्लूसिव जो यहां पर पावर है, अनन्य अधिकार कौन सा है, इस पर भी हम लोगों ने चर्चा किया हुआ है। जब हम पार्लियामेंट देख रहे थे तो हमने कहा कि लोकसभा और राज्यसभा की जो शक्तियां हैं वहां कुछ जगहों पर तो लोकसभा को अधिक शक्तियां मिली हुई हैं, लेकिन कुछ जगहों पर राज्यसभा को बराबर और कुछ जगहों पर विशिष्ट शक्तियां दी गई जो केवल राज्यसभा कर सकता है। जैसे हम लोगों ने बात किया हुआ था कि राज्यसभा आर्टिकल 249 के तहत अगर कोई विषय जो राज्य सूची से जुड़ा है लेकिन राष्ट्रीय हित का है, अगर संसद को कानून बनाने का अधिकार देना है तो वह राज्यसभा के संकल्प पर ही संसद ऐसे विषयों पर क्या कर सकती है, कानून बना सकती है। हमने बात किया हुआ था अनुच्छेद 312 का, आर्टिकल 312 में हम लोगों ने बात किया था अखिल भारतीय सेवाओं के गठन के लिए, नई अखिल भारतीय सेवाओं के गठन के लिए संस्तुति कौन करता है, तो काउंसिल ऑफ स्टेट यानी राज्यसभा करता है। तो यहां आंसर होगा 110 का सी। बाकी के जो ऑप्शन है वो गलत क्यों है? राष्ट्रपति को अपदस्थ करने वाली कार्रवाई यानी इंपीचमेंट, आप जानते हैं संसद के दोनों सदनों में कहीं भी शुरू किया जा सकता है, इसलिए ये ऑप्शन यहां पर सही नहीं है। दूसरा, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को अपदस्थ करने हेतु कार्रवाई करना, हमने न्यायाधीश जांच अधिनियम उन्नीस सौ अड़सठ में प्रक्रिया भी इसकी देखी हुई थी, हमने कहा था संसद के किसी भी सदन में इसको क्या किया जा सकता है, शुरू किया जा सकता है। तो इसलिए ये भी जो है यहां पर ऑप्शन नहीं है, और ऑप्शन हमारे लिए क्या है, नई अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन करना। आपको मालूम होना चाहिए कि अभी फिलहाल हमारे यहाँ तीन अखिल भारतीय सेवाएं हैं, एक Indian administrative services, Indian police services और इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज। ठीक है, तो यहां पर तीन जो है ये प्रावधान किए गए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है नागरिकता से जुड़ा हुआ है, और इस बार नागरिकता से जुड़े दो क्वेश्चन आए हैं। नागरिकता इस बार चर्चा में, ये सब करंट इंस्पायर्ड क्वेश्चन है, ध्यान रखिए जो भी चीजें चर्चा में रहती हैं तो आप उनसे संबंधित सूचनाओं को स्टैटिक पार्ट के भी जो सूचना है उनको इकट्ठा कर लीजिए, क्योंकि वहां से क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी है। इस बार हमने कहा था कि नागरिकता संशोधन बिल वो यहां पर अभी संसद में आया था, तो वहां पर भी हमने कहा था कि वहां से भी संभावना थी क्वेश्चन आने की, वहां से क्वेश्चन हालांकि आया नहीं है, लेकिन वो भी एक इंपॉर्टेंट था इशू। और दूसरा जो असम में चल रहा था, जो नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन को अपडेट करने की बात चल रही थी, तो दोनों मुद्दे इसको यहां पर चर्चा में ला रहे थे। क्वेश्चन बहुत इजी आया है कि किस भाग से जुड़ा हुआ है, तो यहां पर पार्ट टू यानी भाग दो जो है यह बात करता है। भाग एक में हम लोगों ने बात किया हुआ था कि बताया गया है कि व्हाट इज इंडिया, यानी उसका ज्योग्राफिकल बाउंड्री बताया गया है। और इंडिया का मतलब केवल ज्योग्राफी नहीं होता है, इंडिया का मतलब उसमें रहने वाले लोग होते हैं। तो पार्ट टू जो है यहां पर उनमें रहने वाले लोग यानी भारत के नागरिकों की बात करता है। आगे यहां पर उसी तरीके से आप देखेंगे कि इन नागरिकों को मिले हुए अधिकार पार्ट थ्री में वह राजनीतिक अधिकार के रूप में मूल अधिकार, सामाजिक आर्थिक अधिकार के रूप में निदेशक तत्व पार्ट फोर में बताए गए हैं, और इनसे जुड़े हुए कर्तव्यों की बात पार्ट फोर ए में किया गया है। इसी तरीके से अन्य पार्ट जो है वहां बताए गए।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर इंफॉर्मेटिव है। यहाँ आपको मालूम होना चाहिए कि भारतीय संविधान में जो ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं उससे जुड़े हुए अगर कोई भी प्रावधान है, अगर उनका अमेंडमेंट करना है तो कैसे किया जाएगा। कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट इधर भी चर्चा में लगातार बने रहे हैं। आपने सुना होगा कि जीएसटी के लिए कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया गया, फिर आपने सुना कि नेशनल जो कमीशन फॉर बैकवर्ड क्लासेस हैं उनके लिए कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया गया। तो ये अगर संविधान में संशोधन हो रहे हैं और किसी भी कारणवश हो रहे हैं तो संविधान में संशोधन अपने आप में एक सेपरेट टॉपिक के रूप में हमारे लिए जरूरी हो जाता है। आपको मालूम है कि संविधान में तीन तरीके से संशोधन किए जाते हैं। दो तो तरीके अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में ही बता दिए गए हैं। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ कहता है विशेष बहुमत के द्वारा यहां पर संविधान का संशोधन किया जा सकता है, संविधान के कुछ भागों का। कुछ भागों के बारे में बताया गया है कि संसद के विशेष बहुमत के साथ साथ आधे स्टेट लेजिस्लेचर, आधे राज्य विधानमंडलों का अनुसमर्थन होना जरूरी है। जैसे हम लोगों ने बात किया हुआ था कि राष्ट्रपति के चुनाव से जुड़ा हुआ मुद्दा हो, सातवीं अनुसूची से जुड़ा हुआ मुद्दा हो, न्यायपालिका के क्षेत्राधिकार से जुड़ा हुआ मुद्दा हो, ऐसे मुद्दों पर हमने कहा कि संसद के विशेष बहुमत के साथ साथ वहां पर राज्यों की भी अनुमति जरूरी है, आधे राज्य विधानमंडलों की सहमति भी जरूरी है। दूसरा हमने कहा इसके अतिरिक्त कुछ प्रावधान हैं जो संसद के विशेष बहुमत से किए जाते हैं, मूल अधिकार, निदेशक तत्वों जैसे प्रावधान। तीसरा हमने कहा कि कुछ जगहों पर संविधान खुद ही कहता है कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ अप्लाई नहीं होगा, लेकिन वो संविधान के संशोधन के रूप में ही देखा जाता है। जैसे आपने पढ़ा होगा जब हम लोगों ने भाग एक पढ़ा, अनुच्छेद दो तीन हम लोगों ने देखा कि नए राज्यों की स्थापना और प्रवेश, हमने कहा कि नए राज्यों का गठन कैसे किया जाता है, तो हमने कहा कि संसद सामान्य बहुमत से नए राज्यों का गठन कर सकती है। विधान परिषद की अभी बात चल रही थी, विधान परिषद का भी गठन कैसे किया जा सकता है संसद द्वारा, तो सामान्य बहुमत से, साधारण बहुमत से किया जाता है। इसी तरीके से आधिकारिक भाषा के लिए जो भी यहां पर संशोधन करने हैं वो कैसे किए जा सकते हैं, सामान्य बहुमत से किए जा सकते हैं। अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस में आधिकारिक भाषा के बारे में जानकारी दी गई है। शुरुआती समय में आप लोगों ने यह पढ़ा है कि आधिकारिक भाषा के रूप में हिंदी को हमारी आधिकारिक भाषा माना गया और अस्थायी समय के लिए यानी पंद्रह वर्षों के लिए अंग्रेजी को भी सहायक भाषा के रूप में देखा गया था। हालांकि भाषा के स्तर पर एक बड़ा विवाद भारत में देखा गया उस दौरान, और खासकर उत्तर और दक्षिण भारत के बीच का जो विवाद था, तो ऐसी स्थितियों में उन्नीस सौ पैंसठ में हमने अनिश्चित काल के लिए अंग्रेजी को जो है आधिकारिक भाषा का दर्जा दे दिया। तो यहां अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस में यह बातें कही गई हैं, सामान्य बहुमत से इनका संशोधन हो सकता है, साधारण बहुमत से।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे सामने है कि बिना अनुमति के कितने दिन संसद से अनुपस्थित रहने पर किसी संसद को अयोग्य घोषित किया जा सकता है। तो यहाँ पर आपको भी मालूम है कि संसद में अलग-अलग तरीके से लोगों को वैकेंट किया जा सकता है, उनके ऑफिस को डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। उनमें बहुत से तरीके हैं, जैसे हम लोगों ने बात किया था कि अनुच्छेद 102 के तहत कुछ आधार बताए गए हैं जिनके तहत राष्ट्रपति निर्वाचन आयोग की सलाह पर सदस्यों को निर्योग्य घोषित कर सकता है। इसी तरीके से 10वीं अनुसूची के बाद से हम लोगों ने कहा था कि दल बदल कानून के आधार पर स्पीकर निर्योग्य ठहरा सकता है। इन सब के अतिरिक्त दोहरी सदस्यता के आधार पर, यानी अगर लोकसभा, राज्यसभा या संसद और राज्य विधानमंडल दोनों की आप सदस्यता लेते हैं तो आपको एक सदन की सदस्यता छोड़नी होगी, अन्यथा जो है आपका जो भी उच्चतर सदन होगा उसकी सदस्यता क्या हो जाएगी, रद्द कर दी जाएगी। इसी तरीके का एक प्रावधान यह भी किया गया है कि अगर 60 दिनों तक बिना सूचना के कोई भी सदस्य अनुपस्थित रहता है सदन की कार्रवाई से, तो ऐसे में मान लिया जाएगा कि उसका जो वहां पद है वह रिक्त माना जाएगा, यानी उसे वहां निर्योग्य किया जा सकता है। यह भी बड़ा चर्चा में रहा है। आपको मालूम है कि हमारे बहुत सी सेलिब्रिटीज जो हैं वो यहाँ पर राष्ट्रपति के द्वारा नामांकित किए जाते हैं, साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा के आधार पर बहुत से लोगों को किया जाता है। हाल के दिनों में बड़ा चर्चा का विषय रहा कि नामांकित जो सदस्य हैं वो अपनी गंभीरता नहीं प्रदर्शित कर रहे हैं। उनसे यह उम्मीद की जाती है कि वह अधिक से अधिक समय यहाँ पर राज्यसभा में उपस्थित हो, तब तो उसकी गुणवत्ता वहां पर बेहतर हो, वहां चर्चा परिचर्चा का स्तर बेहतर हो। लेकिन वहां पर देखा गया कि लंबे समय से वो अनुपस्थित रहे, तो यह चर्चा का ही विषय रहा है जहां से ये क्वेश्चन आया है। तो यहां पर आंसर क्या होगा, बी यहां पर होगा। तो यह क्वेश्चन यहां 113 का यहां पर बी आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करंट का एक क्वेश्चन और आया है, समलैंगिकता संबंधी सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय। अभी नाज फाउंडेशन केस चर्चा में चल रहा था, लगातार यह चर्चा में पिछले कई वर्षों से बना हुआ है। यहां पर समलैंगिकों को यहां पर यह अधिकार दिए जाए या नहीं, क्योंकि कानूनन रूप में वह दंडनीय अपराध माना जाता था। अब यह कानून किस तरीके का कानून था, तो यह प्रावधान हमारे इंडियन इंडियन पीनल कोड में यानी हमारी दंड संहिता में बताया गया था सेक्शन 377 में कि इस तरीके के अप्राकृतिक संबंध जो हैं वह कानूनन दंडनीय अपराध माने गए हैं। लेकिन बोला जा रहा था कि इस कानून की वजह से ये अपनी आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं कर रहे थे और यह समाज से बिल्कुल बाइकॉटेड, आइसोलेटेड फील करते थे। इनके अंदर का फ्रस्ट्रेशन बढ़ रहा था और खासकर बहुत सी जो बीमारियां हैं जो इनमें फैलती हैं, खासकर एड्स या एचआईवी जैसी इन्फेक्शन की बीमारियां, वहां सरकार भी इनसे संबंधित कोई योजनाएं नहीं बना पा रही थी। आज जबकि हम देख रहे हैं दुनिया में बहुत से देश समलैंगिकता को वहां पर मान्यता दे रहे हैं, तो ऐसे में यहां पर आपने अभी सुना होगा कि हमारे माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने भी इस तरीके का निर्णय दिया कि इसे जो है यहां पर जो है वह जो यहां पर इसका एक प्रावधान था जो एलजीबी के बारे में, उसे यहां पर बोल दिया कि यह असंवैधानिक है और धारा 370 उनके लिए लागू नहीं होगा।
दूसरा यहां पर जो हमारे सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखिए, वो भी एक करंट से ही जुड़ा हुआ क्वेश्चन है और ये चर्चा में लगातार बना हुआ है। यहां नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन के ड्राफ्ट के अनुसार किस राज्य में 40 लाख से अधिक अवैध शरणार्थी पाए गए हैं, ये क्वेश्चन यहां पर पूछा गया। लगातार चर्चा में बना हुआ है। इसका एक बड़ा कारण है कि यहां पर बातें की जा रही हैं कि भारत में जो शरणार्थी आए हैं, यानी अवैध अप्रवासी आए हैं, खासकर जो बांग्लादेश से यहां पर लोग आए हुए हैं, उनको लेकर उत्तर पूर्वी राज्यों में एक बड़ा ही गुस्सा, असंतोष वहां पर फैला हुआ है। और ऐसे में बोला जा रहा है, अभी जब यहाँ पर सेंसस के आंकड़े आए और बताया गया कि असमी भाषा बोलने वाले लोगों की जनसंख्या में 10% की कमी और बांग्ला भाषा बोलने वाले लोगों की जनसंख्या में 10% की वृद्धि देखी गई, तो यह चर्चा और ज्यादा यहां पर महत्वपूर्ण हो गया था। इसके पहले क्लास में भी हम लोगों ने इस विषय पर देखा हुआ था कि यहां पर 1985 में एक अकॉर्ड हुआ था राजीव गांधी जी के साथ, जो असम के यहां पर यूइंग थे, आंसू यहां पर था, जिसके साथ इस तरीके का समझौता हुआ था, जिसमें यह बात कही गई थी कि हम नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन को अपडेट करेंगे और जो लोग उसमें वहां पर एक्सक्लूड हो जाएंगे उनके बारे में फिर भविष्य के बारे में फैसला लिया जाएगा, क्योंकि वो भारत के नागरिक नहीं है और उन्हें नागरिकता, नागरिकों के रूप में सुविधाएं नहीं दी जाएंगी। तो चूंकि यह चर्चा में रहा और यह खासकर असम सरकार के बारे में था, यह विशेषकर किस राज्य से संबंधित था, असम सरकार से संबंधित था, और इसलिए इसका आंसर क्या होगा, आंसर सी। तो आर्ट, क्वेश्चन नंबर 121 का यह आंसर होगा सी। तो बेस्ट विशेष आप सभी लोगों को, आप लोगों का प्रीलिम्स यहाँ पर क्वालिफाई करें और फिर हम लोगों की मुलाकात हो। Thank you.
Subscribe कीजिए ध्येय आईएएस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।